हाँ भाई सुरेश, तेरे को पता है तेरा भाई अब फाड़ देगा। अब मैं बारहवीं में आ गया हूं, मैंने बारह साल सिर्फ बारहवीं का इंतजार किया है। तुझे पता है ग्यारह साल में नंबर जानबूझ के नहीं लाया क्योंकि मुझे बारहवीं में टॉप करना था। किताबें बारहवीं की अबे कितनी होंगी, ग्यारहवीं में हर सब्जेक्ट की एक थी, इसमें एक की जगह ज्यादा से ज्यादा दो हो जाएगी। ऑप्शन तो क्या है, एनसीईआरटी से कर लेंगे और बाकी सारा काम हो जाएगा।
A few moments later.
ये पढ़नी है बारहवीं में बस, ये भी चलो कोई ना, हाँ तो कोई बात नहीं, तो चलता है, ये भी चलता है, ये थोड़ा ज्यादा। Okay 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 okay. Hmm
चले एक काम कर, दो सौ रुपए दे और पचास रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह।
hi guys, welcome back to another video of Commerce Champion. पहले मैं अपना इंट्रोडक्शन देता हूं। मैं एक छोटा सा व्यक्ति हूं जिसने economics, accounts, बिजनेस ऐसे कई सारे चैनल क्रिएट किए हैं जिनका नाम है accounts adda, economics on tips, mind your own business और भी कुछ हैं। बट उन सब चैनलों को छोड़कर सारी मोहमाया त्याग कर मैं आ गया हूं इस छोटे से नए चैनल पे ये टेस्ट करने के लिए कि क्या अब भी अपने अंदर पोटेंशियल बाकी है। तो ये commerce चैंपियन का एक नया चैनल है। सेशन 2022-23 के सभी बच्चों को एक क्लियर कट इंडिकेशन हम देते हैं कि अगर आपको पूरी बारहवीं यूट्यूब से या ऑनलाइन किसी प्लेटफॉर्म से पढ़नी है तो ये शक्ल शायद आपको कई बार दिखेगी। तो इस शक्ल को बार बार देखने की आदत डाल दो। मतलब माना मैं ज्यादा हैंडसम नहीं हूं, नहीं मतलब हूं थोड़ा सा, वर्क इन प्रोग्रेस चल रहा है, but still you need to watch me every single time. मतलब आपको प्रॉब्लम आएगी और हम आपको सॉल्यूशन देंगे। तो आज आपकी सबसे बड़ी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यानी best book for eleventh and twelfth लेकर मैं आप सभी के सामने आ गया हूं। Accounts हो, economics हो, बिजनेस हो, बाकी इंग्लिश की किताब तुम अपनी इच्छा से उठा लेते हो, मतलब एनसीईआरटी उठा लिया, गोल्डन वर्ल्ड उठा ली और बाकी सब्जेक्ट्स भी चलता है, बट ये तीन सब्जेक्ट तुम्हारे लिए कंप्लीटली न्यू है। तो ये पता करना कि कौन सी किताब इसमें बेस्ट है बहुत जरूरी है। तो मैं सारे ऑप्शन दे दूंगा और ये वीडियो किसी भी ऑथर ने स्पॉन्सर नहीं करी है, तो मैं यहां पर फेयर राय देने वाला हूं। मैं मतलब कोई पेड राय नहीं देने वाला हूं। बस एक व्यक्ति है जिसने वीडियो स्पॉन्सर करी है, तुम्हारे भाई ने, हमने खुद ने। तो चलिए शुरू करते हैं। सो बालकों, तीन सब्जेक्ट तुम्हारे सामने हैं जो कि कंप्लीटली नए होने वाले हैं और जिनकी अप्रोच भी पूरी तरीके से नई होने वाली है। सबसे पहले बात करते हैं अकाउंटेंसी। तो ग्यारहवीं के अंदर अगर आप हैं तो accounts बिल्कुल नया है और बारहवीं के अंदर है तो तुमने ग्यारहवीं में जो पढ़ा है ना वो कुछ नहीं आने वाला, उसमें से 80-90% बहा दो कहीं पानी में, क्योंकि सब कुछ नया आने वाला है। तुम्हारे लिए सबसे फोकस रहेगा चीजें अकाउंट फॉर्मेशन पे, यानी कि तुम्हारी लेजर के ऊपर, ट्वेल्थ क्लास की बात कर रहा हूं, ठीक है जी। And you have to focus on practice. आप जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपका काम होगा। यहां पर चार प्रकार के ऑथर हैं जिनकी किताबें चलती हैं। एक बड़ी फेमस जो दसवीं पर तक थी पर अब इसको भूल जाते हैं, एनसीईआरटी। दूसरी है टीएस ग्रेवाल, ठीक है, तीसरी है डीके गोयल, और चौथी अल्टीमेट बुक ऑफ अकाउंटेंसी। मतलब कौन सी तुम्हारे लिए बेहतर है ये पहले सुन लो। ये चार किताबों के ऑप्शन तुम्हारे सामने होंगे। आप लोगों में से किसी के, कि, मतलब हर किसी के बाद इनमें से कोई ना एक किताब होगी। सबसे पहला एनसीईआरटी accounts के अंदर नहीं चलती है। देखो प्रैक्टिकल सी बात है, एनसीईआरटी accounts के अंदर ज्यादा नहीं चलती है। मतलब मैं खुद की बात करूं तो मैंने आज तक अकाउंटेंसी की एनसीईआरटी नहीं देखी, and that's a fair reality, ठीक है जी, क्योंकि वो ज्यादा प्रचलित में नहीं है। दूसरी बात करें टीएस ग्रेवाल, ये उन लोगों के लिए बहुत बेहतर है जो शुरू से करना चाहते हैं। शुरू से करने का मतलब है जो कि जीरो से पढ़ना चाहते हैं या कहीं अटक जाए तो वो किताब में पढ़ के आंसर निकाल सकते हैं। काफी सिंक्रोनाइज्ड वे में, काफी स्ट्रक्चर्ड वे में और सीक्वेंस वाइज इसके अंदर सारी चीजें अवेलेबल है। दिस इज गुड अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हो तो, ठीक है, दिस इज गुड अगर आप कॉन्सेप्ट करना चाहते हो तो, ठीक है, काफी अच्छी बुक है, मैं इसको पर्सनली प्रेफर करता हूं, ठीक है। अगली है डीके गोयल। तो ये दोनों भाई हैं, बट डीके गोयल में लेवल जो है ना वो इससे प्लस वन है। मतलब अगर इसमें राम है जो कि शेयर ले रहा है तो इसमें श्याम होगा जो कि शेयर के साथ साथ कुछ और भी ले रहा होगा, तो ये थोड़ा सा लेवल अप है। तो ये उन लोगों के लिए है जो बारहवीं के साथ साथ अपने कॉन्सेप्ट्स को और स्ट्रेंथन करना चाहते हैं। ऐसा कौन करता है? पर कुछ लोग हैं जो करना चाहते हैं, जिनको मानना है कि हम बारहवीं में और भी और सीखेंगे, बहुत सारे अजीबो गरीब केस कि एक ही केस में एडमिशन भी हो रहा है, रिटायरमेंट भी हो रहा है, फिर मर के वो कंपनी भी डिसॉल्व हो रही है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस आपको इसके अंदर देखने को मिलेंगे। चौथी ultimate book of accountancy, no doubt it's a good book, but हाँ ये उनके लिए है जो प्रैक्टिस, मात्र प्रैक्टिस करना चाहते हैं। मतलब अगर आप इसमें से थ्योरी करना चाहते हो तो मुझे थोड़ी बहुत उन्नीस बीस लगती है, तो मैं इसको प्रैक्टिस बुक की तरह ज्यादा प्रेफर करूंगा। और ये बेसिकली एक टीचर स्पेसिफाइड बुक मैं मानता हूं उसको। टीचर स्पेसिफाइड मतलब मेरे पास भी है अभी अवेलेबल, कि टीचरों के लिए ये बुक अच्छी है क्योंकि अच्छे अच्छे क्वेश्चन इसके लिए अवेलेबल हैं, तो यू कैन वॉच इट, ठीक है। प्रेफरेंस दें तो सबसे पहली प्रेफरेंस मेरी जाती है इनको, अगर हम एक नॉर्मल हमारे जैसे बच्चे के बारे में बात करें। दूसरी प्रेफरेंस नो डाउट, तीसरी प्रेफरेंस इसको देंगे और चौथी प्रेफरेंस आप इसको देंगे। एनसीईआरटी में प्रेफर नहीं करता। बात आती है सैंपल पेपर की। सो बालक सैंपल पेपर लेने से बेहतर है कि तू ये ले ले और साथ में ये ले ले, या फिर इसके साथ में ये ले ले, ये ज्यादा बेहतर है rather than going for any sort of sample paper. चलो ये हो गई दूसरा सब्जेक्ट भैया थ्योरी, पूरी रगड़ के थ्योरी जिसको हम कहते हैं बिजनेस। जिसको भी लेनी हो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डलवा दूंगा, so don't worry about it, your links will be available in the description only, जो भी लेनी लेना, ठीक है जी। अगली है business studies, मतलब थोड़ा सा तो जेब भरते तो यार, ऐसे स्पॉन्सर्ड ही नहीं है। चलिए एनसीईआरटी सबसे पहली प्रेफरेंस, और इसको अभी भी प्रेफरेंस काफी अच्छी मिलती है भाई, no doubt NCERT hats off in business studies, मतलब कोई दोहराए नहीं है। दूसरी जो बुक है वो है पूनम गांधी, ठीक है जी, पूनम गांधी अच्छी किताब है, बेहतर किताब है। तीसरी जो किताब आती है जो कि इसके अंदर प्रेफरेबल चलती है वो है सुभाष दे, सुभाष दे क्या दे रानी, ठीक है जी। अगली जो किताब आती है जो कि प्रेफर है वो है आर के सिंघला, ठीक है जी। अगर इसमें बात करें कौन सी बुक आपके बेहतर रहेगी, तो देखो मेरी पर्सनल प्रेफरेंस जो है वो है एनसीईआरटी और पूनम गांधी का कॉम्बिनेशन। business studies एक थ्योरेटिकल चैप्टर है, पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, ठीक है, न्यूमेरिकल के नाम पे कुछ नहीं मिलेगा आपको। तो इसके अंदर एक बुक की थ्योरी पर रिलाय करना नहीं है अच्छा, तो आप एक डबल बुक थ्योरी ले लो। और क्योंकि सीबीएसई है और वो एनसीईआरटी को प्रेफरेंस देता है, तो इसलिए मेरा मानना यह है कि आप अपनी सेकंड बुक के फॉर्मेट के अंदर इसको तो फिक्स कर ही लो, ठीक है, क्योंकि अभी भी ऐसा हुआ था कि एनसीईआरटी कुछ लाइन डायरेक्टली उठा के पेपर में दे दी थी, और जिन बच्चों ने शायद इन तीनों में से कोई भी एक किताब करी होगी ना, उनको समझ में नहीं आया कि ये है क्या, और जिन्होंने एनसीईआरटी पढ़ रखी थी वो काफी ज्यादा ईज हो गए, ठीक है। तो पहला मेरी प्रेफरेंस है कि आप एनसीईआरटी ले लें, और दूसरा इन तीनों में से कोई सी भी किताब ले लें, नो बाउंडेशन, ठीक है। हाँ, मेरे पास कौन सी है, मेरे पास ये अवेलेबल है, ठीक है जी। मैं पूनम गांधी रखता हूं अभी, यू हैव, एक मिनट, है क्या अभी जिंदा, जिंदा है क्या? लो, this is for class 11th, ठीक है, तो मैं रखता हूं, ठीक है, मैं no sponsored, VK ji if you want you can, but this is not sponsored, ठीक है जी। तो स्पॉन्सर नहीं है। आ, पूनम गांधी मैं पढ़ रहा हूं, मुझे ठीक ठाक लगती है, तो उसमें ज्यादा कोई टेंशन नहीं है। बच्ची को रेफरेंस के लिए मैं ये ले लेता हूं, but I am not saying Subhash De R K Singla खराब है, ठीक है जी। तो सुभाष दे, ये है भाई, मेरे को पकड़ के कोई लपेट देगा ऐसे, कभी हो जाता है कुछ भी, एक ही जगह भी लिख दो लपेटे में आ जाते हैं आप। हाँ जी, तो आप इनमें से कोई सी भी किताब खरीद सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है, तीनों अपनी जगह बेस्ट है, ठीक है जी। हाँ, इसके अलावा केस स्टडीज के अंदर काफी ज्यादा आती है, तो अगर मैं केस स्टडी की बात करूं तो केस स्टडी के फॉर्मेट के लिए आपको जो बुक परचेज करनी है वो है गूगल बाबा। <laughs> आपको कोई किताब नहीं खरीदनी, बहुत सारे लोग केस स्टडी के लिए अलग अलग सैंपल पर खरीदते हैं। देखो पैसे ज्यादा है तो आप मुझे दे देंगे, मैं पेटीएम नंबर डलवा दूंगा, बट गूगल पे अगर तुमको जो कुछ चीज फ्री में मिल रही है तो commerce वाले हो तुम, सिद्धांत है तुम्हारा कि हम झक्के आलसी होते हैं, और आलसी व्यक्ति ही इतिहास लिखते हैं क्योंकि वो अपने काम को करने का आसान तरीका ढूंढ लेते हैं। तो हम आलसी कौन उठ के किताब लेने जाएगा, आप गूगल पे करिए और आपको मिल जाएगा, ठीक है। बस टॉपिक डालिए, आगे केस स्टडी लिख दो, आपको केस स्टडीज मिल जाएंगी। तो केस स्टडी के लिए कोई बुक ना खरीदे, ज्यादा पैसे हो तो I give you the account details, you can transfer it, no problem with that. मतलब मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दे सकते हैं, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तीसरे की अगर हम बात करें तो ये मेरा पर्सनल फेवरेट है, अब बताऊंगा क्यों, मतलब ये तू चलना है, हाँ भाई पर्सनल फेवरेट क्यों है वो समझो। सबसे पहले अगर अपन बात करते हैं economics की, आ, है, अभी तो मैं बताऊंगा तुम थोड़ा हंसोगे, हंस लेना मतलब थोड़ा ही हंसना पर ज्यादा मत हंसना। एनसीईआरटी नो। दूसरी संदीप गर्ग, तीसरी टी आर जैन और चौथी हाँ economics on your tips. देखो भाई ये चार किताबें आपकी हैं। पहले डिस्क्लेमर दे देता हूं, ये चौथी किताब तुम्हारे भाई ने लिखी है, मतलब ये हमने लिखी है और ये अमेज़न की पिछले बीते कई सालों से सबसे बेहतरीन बिकने वाली, बारहवीं का हर बच्चा इसको लेता है। तो you can actually go from Amazon and लेना चाहो तो आप ले सकते हैं, मतलब ले लेना, ठीक है ना। ओके, तो ये हमारी पुस्तक है, इसके अंदर हमारी है तो हमारे पास अवेलेबल होगी नहीं, छोटी सी ये है भैया तुम्हारी बुक मैक्रो की, और इतनी ही पतली है इंडियन इकोनॉमी। इसको हम छोटा पैकेट बड़ा धमाका कहते हैं, जिसके अंदर बहुत शॉर्ट में बहुत स्लीक तरीके से सब कुछ दिया, मतलब इतनी इतनी सी तो किताबें पढ़ लो पूरी को हो गई, ठीक है। अच्छा, हंसी मजाक साइड में आगे बढ़ते हैं। एनसीईआरटी को मैं प्रेफरेंस नहीं दूंगा क्योंकि ये हमने भी आज तक खैर नहीं पढ़ी है, तो तुम ना ही पढ़ो तो बेहतर है। हाँ, इंडियन इको की एनसीईआरटी तुम कर सकते हो, इंडियन इकोनॉमी की जो तुम्हारी पुस्तक है उसकी एनसीईआरटी तुम लोग प्रेफर कर सकते हो, उसमें नो डाउट, ठीक है। टी आर जैन की अगर मैं बात करूं तो ये मेरी पर्सनल फेवरेट नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है, इसका रीजन है, आपके किताब आपके स्कूल में टी आर जैन ही चल रही होगी, मुझे गारंटी है इस बात की, बट वो क्यों चल रही है उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे, उसका अलग लॉजिक होता है, बहुत भयंकर भयंकर पीछे तामझाम होता है। बट मैं इसको क्यों नहीं प्रेफर करता हूँ, क्योंकि पहले ही किताब बहुत अच्छी थी जब इसमें सारा डेटा था, पर फिर सीबीएसई ने बोला भाई इतना डेटा हमको यूज ही नहीं करना, सीबीएसई सिलेबस काटती गई, पर जैन साहब ने नहीं काटा, <laughs> वो सिलेबस उतना का उतना ही दे रखा है। तो काफी ज्यादा डेटा, काफी ज्यादा ज्यादा चीजें आपको दे रखी हैं। मतलब मेरी दोनों पुस्तकों को तुम जोड़ दो ना तो भी जैन साहब की एक किताब उससे बहुत ज्यादा मोटी होगी, ठीक है। बट इट इज गुड जिन लोगों को बहुत बड़ी बड़ी चीजें देखनी, मतलब जिनको वो कहते हैं ना वही हमारे ये वाले ये वाले, उनके लिए प्लस वन लेवल के लिए, थोड़ा एक्स्ट्रा लेवल के लिए टी आर जैन है। मतलब मैंने इतनी अच्छी किताब है टी आर जैन कि मैंने एमबीए वाले बच्चों को भी इसी में से पढ़ते हुए देखा हुआ है। So it's good if you want to go, थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज मिलेगी, थोड़ी नहीं काफी ज्यादा एक्स्ट्रा नॉलेज मिलेगी, पर सिर्फ बारहवीं तक के लिए करनी है तो ठीक है। अगली book Sandeep Garg. Sandeep Garg is a nice book, you can purchase it, no doubt with that. अच्छी किताब है, बेहतर किताब है। मैक्रो के लिए आप संदीप गर्ग प्रेफर कर सकते हैं, इंडियन इकोनॉमी के लिए तुम एनसीईआरटी प्रेफर कर लो, that would be the best option. ये तो तुम लोगे ना, ये तो तुम ले रहे हो, ठीक है। तो ये आप लोगों की पुस्तकों की जानकारी है कि आप कौन सी ले सकते हो। So if talking about my personal favourite in both, both क्या ऑल ऑफ थ्री, तो पहले मैं इस पे आता हूं तो मैं टी आर जैन को प्रेफरेंस देता हूं, सेकंड प्रेफरेंस मैं गोयल को देता हूं, ठीक है। और business studies में आता है तो I would definitely prefer Poonam Gandhi and NCERT, ठीक है। Economics में आता है तो I would personally prefer Economics on tips, and after that Sandeep Garg और एनसीईआरटी ज्यादा प्रेफरेंस में रहती है। ठीक है, सैंपल वेयर वगैरह खरीदने की अभी जरूरत नहीं है, वो समय आने पर खरीद लेना, अभी जरूरत नहीं, फोकट में मत खरीदो। ठीक है, पैसे ज्यादा हैं तो मैंने बोल दिया है। ठीक है जी, तो अभी पैसा खर्च मत करो। बाईस तेईस का नया सेशन है, शुरू हो रहा है, क्योंकि तुम्हें कहीं देने हैं पैसे। हाँ जी देने हैं। अपने बड़े भाइयों से एक बार पूछना, ब्रह्मास्त्र प्रीमियम क्या है, पूछना। जो बारहवीं अभी पास आउट करके निकले हैं वो बताएंगे। आ रहा है नए सेशन के लिए ब्रह्मास्त्र प्रीमियम का बैच, एक ऐसा बैच जिसने commerce के ऑनलाइन एजुकेशन का तख्ता पलट कर दिया। जो बच्चा commerce का ऑनलाइन जाना नहीं चाह रहा था वो इतनी स्पीड में आया कि वो रोके नहीं रुका। बड़ी जल्दी ला रहा हूं मैं Brahmastra premium batch for session 2022-23। Wait for the batch and look कि आप AIR all India ranker कैसे बनते हैं। Keep on watching. सो बालकों, नया सेशन शुरू हो चुका है और नए सेशन के साथ जिस धमाके का आप सभी इंतजार कर रहे थे वो फाइनली आज लॉन्च होने जा रहा है। पिछले सेशन के अंदर एक ऐसा बैच लॉन्च हुआ जिसने ऑनलाइन एजुकेशन की हिस्ट्री बदल के रख दी। commerce के वो बच्चे जो ऑनलाइन जानते तक नहीं थे, हजारों की संख्या के अंदर इस बैच के अंदर एनरोल हुए। सो बालकों, हम ऑफिशियली अनाउंस कर रहे हैं कि ब्रह्मास्त्र प्रीमियम के प्री एनरोलमेंट शुरू हो रहे हैं। So enroll now before it's too late because offer closes.